नाबालिक लड़की को लेकर दो पक्षों में चले लाठी डंडे नमस्कार आप देखरें UK24 into 7 News उदमजिंग नगर में एक ऐसी वीडियो वाइरल हो रही है जिसने बाजपूर दो रहा चौकी पुलिस में हडकम मचा दिया है नाबालिक किशोरी को बाइक पर बजा लेकर जाना एक यूवक को भारी पड़ गया सूचना पर परीजनों ने यूवक के साथ जम कर मार पिटाई की जो की मामला देखते ही देखते खूनी संगर्ष में बदल गया और खूब लाठी डंडे चलने लगे जिसमें तेरा लोग घायल हो गए जिसकी वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है वहीं वीडियो वाइरल होने के 24 घंटे के बाद ही बाजपूर दो रहा पुलिस कारवाही करने के नाकाम्याब साबित हुई है वहीं पुलिस उनके पंचायत का इंतिजार करती नजर आई वहीं आपको बता दे की उदम सिंग नगर की बाजपूर विदान सबा के गाओ कनोरा में एक यूवग नाबालिक लड़की को बाइक पर बजार लेकर जा रहा था जिसके चलते गाओं के दो पक्षों में जमकर मार पिटाई शुरू हो गई मार पिटाई इत्ती बढ़ गई कि दोनों पक्षों में जमकर लाठी डंडेवा इट पत्थर चलने लगे जिसमें दोनों पक्षों के तेरा लोग घायल हो गए आपको बता दी कि घायलों को उपचार के लिए बाजपूर के ही सामोदाइक स्वास्त केंदर में ले जाया गया जहां चिकच्चकों ने करीब आदा दरजन घायलों को उपचार के लिए रेफर कर दिया जबकि अन घैलों का उप्चार कर उन्हें घर बेज दिया गया वहीं सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँच गई वहीं इसी दोरान दोनों पक्षों ने एक दूसरे के खिलाफ तैरीर दे कर कारवाई ही की मांग की है लेकिन अभी तक दोराहा पुलिस चौकी की तरफ से कोई भी कारवाई नहीं की गई है जो कि एक चर्चा का विशे बना हुआ है देखिये पुरी ख़बर प्रदीब भंडारी की उदम सिंग नगर से UK 24-7 के लिए देखिये कल ये सुबह की बात है मेरे संग्यान में ये बात आई है कि एक चाचा अपनी बटीजी को कोई बायक में बैठा करके ले आया था तो दूशे पक्षी ने आरफ लगाई गलत नियसी बच्ची को अपने साथ गढ़ा करके ले गिया था किसी बात को लेपर के इनके आपस में कुछ बिवात हुआ था अभी संग्यान में तो हमारे है लेकिन इनके द्वारा किसी प्रकार का कोई प्रातापतर अभी तरहरी नहीं दी गई है और मैंने वागे चौकी जाज़बो इसकी जाज़ के संब्दम होता है कि यह जाज़ करें आप इस संब्दम में क्या यह गट्टा गटित हुई है सरे राने पर आगे गी विदिक करवाई की जाए गाउं की गलियों से शहर के शोर शराबे तरह हम लाते हैं सही खबर आप आप देख रहे हैं UK 247 News खबर वही जो है सच सही